IPL 2025 का सीजन अभी शुरू हुआ नहीं कि सीएसके को ऑलरेडी एक बड़ा झटका केकेआर के टीम ने दे दिया, क्योंकि इनके बॉलिंग कोच अब Kolkata knight riders के टीम के नए Mentor हैं। जो प्लेस गौतम गंभीर का था Kolkata knight riders की टीम में, वो अब ड्वेन ब्रावो को मिल चुका है। और जिनको नहीं पता उन्हें मैं बता दूं कि सीएसके के लिए as a bowling coach Dwayne Bravo ने बहुत ही अच्छा काम किया है। सिमरजीत सिंह, उसके अलावा मथिसा पथिराना, तुषार देशपांडे जैसे गेंदबाजों को इन्होंने बहुत ही अच्छे तरीके से ग्रूम किया, जिसका रिजल्ट हमें IPL 2024 में देखने को मिला। इन गेंदबाजों ने काफ़ी अच्छा प्रदर्शन किया था ड्वेन ब्रावो के वजह से। लेकिन अब ये केकेआर के Mentor हैं और आईपीएल के ऑक्शन टेबल पे भी हमें केकेआर के लिए बिडिंग करते हुए दिखाई देंगे। तो ऐसे में इंटरेस्टिंग होगा ये जानना कि किन खिलाड़ियों को ड्वेन ब्रावो केकेआर के टीम में ला सकते हैं, जिसके ऊपर आज की वीडियो में चर्चा करेंगे कि ड्वेन ब्रावो के टारगेट खिलाड़ी मेगा ऑक्शन में कौन से हो सकते हैं, जिसमें कुछ इंडियन खिलाड़ी हैं और कुछ वेस्ट इंडीजियन पावर है और टोटल पांच खिलाड़ी है हमारी लिस्ट में। लेकिन उन पांच खिलाड़ियों को जानने से पहले सब्सक्राइब करिए और Telegram पे आ जाइए, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। क्रिकेट से जुड़ी हर खबर हम वहां पे आपको देंगे। तो इन पांच खिलाड़ियों में पांचवें नंबर पे आते हैं सीएसके के खिलाड़ी दीपक चहर। इतना तो कंफर्म है कि सीएसके के काफ़ी सारे खिलाड़ियों को ड्वेन ब्रावो मेगा ऑक्शन में Target करेंगे और ख़ास तौर से गेंदबाजों को। दीपक चहर वैसे भी एक बेहतरीन गेंदबाज हैं, नई गेंद से विकेट निकालना जानते हैं और केकेआर की टीम डेफिनेटली दीपक चहर गेंदबाज को अपनी टीम में देखना चाहेगी। ड्वेन ब्रावो भी दीपक चहर के पीछे मेगा ऑक्शन में जरूर जाएंगे, जो कि इनकी टीम में आ जाते हैं। तो नई गेंद से एक बढ़िया गेंदबाज खोजने की ज़रूरत नहीं होगी, क्योंकि नई गेंद से अगर ये फॉर्म में आ जाए तो बल्लेबाजों की धज्जियां उड़ा सकते हैं, जो हमने ऑलरेडी देखा है 2018 और 2019 के आईपीएल में। उसके बाद फॉर्म थोड़ा डाउन जरूर हुआ, लेकिन I hope कि 2025 में इनका कमबैक तगड़ा होगा। फिर चौथे नंबर पे आ जाते हैं West Indian power Romario Shepherd. Mumbai Indians की टीम के लिए IPL 2024 में खेले थे और एक मैच में इन्होंने अपना शक्ति प्रदर्शन भी दिखाया, जहां पे ड्वेन ब्रावो को I guess 28 या 30 रन मारे थे एक ओवर में, 20वें ओवर में, और उसके बाद ये काफ़ी ज़्यादा हाईलाइट हुए। लेकिन फिर उसके बाद इनका फॉर्म थोड़ा डाउन हुआ, गेंदबाजी में थोड़ी इनको मार पड़ जाती है, लेकिन ये कहना होगा कि इनके अंदर वो कैरेबियन वाला पावर है जो कि रसेल और नारायण हो गए, फिर उसके अलावा पोलार्ड हो गए, उन खिलाड़ियों में उस तरह का इनके अंदर पावर है जो कि डेथ ओवरों में बहुत ही अच्छे फिनिशर साबित हो सकते हैं, या फिर ये आंद्रे रसल के बैकअप का रोल भी निभा सकते हैं। फिर तीसरे नंबर पे आ जाते हैं तुषार देशपांडे, एक और चेन्नई सुपर किंग की टीम के गेंदबाज जो कि ड्वेन ब्रावो के अंदर ग्रूम हो चुके हैं। और लास्ट ईयर तुषार देशपांडे का गेंदबाजी हमने देखा, उसमें सबसे बड़ा हाथ ड्वेन ब्रावो का था, क्योंकि एज ए बॉलिंग कोच इन्होंने इन गेंदबाजों के ऊपर काफ़ी ज़्यादा काम किया और इसी वजह से मेगा ऑक्शन में जब ये आएंगे तो DJ Bravo अपने गेंदबाजों को अपनी टीम में लेने की पूरी कोशिश करने वाले हैं। Deepak Chahar हो गए, उसके अलावा तुषार देशपांडे हो गए और मे बी सिमरजीत सिंह के पीछे भी ड्वेन ब्रावो जा सकते हैं, लेकिन तीसरे नंबर पे हमने तुषार देशपांडे को रखा है। और अब बढ़ते हैं टॉप टू खिलाड़ियों की तरफ, जिसमें दूसरे नंबर पे आते हैं Dhruv Jurel. Dhruv Jurel को लेना इनके काफ़ी बड़ी समस्या को सॉल्व कर सकता है, क्योंकि पिछले दो तीन सालों से एक्सेप्ट लास्ट ईयर 2024 को छोड़ के दो तीन सालों से ये एक अच्छे विकेट कीपर की तलाश कर रहे थे जो कि इंडियन हो। इनके पास पिछले साल भी कोई बढ़िया इंडियन विकेट कीपर नहीं था। वो तो भला हो फिलिप साल्ट का जो कि एज ए रिप्लेसमेंट आया और KKR की इस समस्या को दूर कर दिया अपनी तूफानी बल्लेबाजी से। लेकिन अगले साल ये रिलीज हो जाएंगे, यानी कि इस साल 2025 से पहले रिलीज हो जाएंगे, तो मेगा ऑक्शन में इनको एक इंडियन विकेट कीपर चाहिए और Dhruv Jurel अगर इनके टीम में आ जाते हैं, ड्वेन ब्रावो अगर Dhruv Jurel को खरीद लेते हैं तो इनकी एक बहुत बड़ी समस्या दूर हो जाएगी और आने वाले कम से कम पाँच छः सालों तक इन्हें एक अच्छा इंडियन विकेट कीपर ढूंढने का ज़रूरत नहीं होगा, क्योंकि Dhruv Jurel एक बहुत ही अच्छे युवा टैलेंटेड विकेट कीपर माने जाते हैं। फिर पहले नंबर पे आते हैं सिमरन Hetmyer. तो हमें पता है कि ये भी राजस्थान रॉयल्स के टीम के ही खिलाड़ी हैं और IPL 2025 के मेगा ऑक्शन में आएंगे, क्योंकि राजस्थान की टीम डेफिनेटली दो ओवरसीज खिलाड़ी को ही रिटेन कर पाएगी, जो कि जॉस बटलर और ट्रेंट बोल्ट होंगे। तो ऐसे में आ जाएंगे सिमरन Hetmyer हमारे मेगा ऑक्शन में ऑक्शन टेबल पे, और जब ड्वेन ब्रावो बोली लगाएंगे और सिमरन Hetmyer का नाम आएगा तो उनको ये आराम से पाँच से दस करोड़ दे देंगे, जो कि इनके मिडिल ऑर्डर में एक बेहतरीन खिलाड़ी का रोल निभा सकते हैं। इवन ये आपको फिनिशिंग करके भी दे सकते हैं अगर रसेल का फॉर्म ऊपर नीचे होता है तो, क्योंकि फिनिशिंग में हमने देखा है कि रसेल का भी लैक ऑफ फॉर्म नज़र आते हैं। तो ड्वेन ब्रावो अगर Hetmyer को लाते हैं तो ये इनके टीम में मिडिल ऑर्डर में कहीं ना कहीं सेट हो जाएंगे मेगा ऑक्शन के बाद। मेगा ऑक्शन से पहले वैसे KKR का मिडिल ऑर्डर पूरी तरह से भरा है, लेकिन जैसे ही मेगा ऑक्शन होगा सभी खिलाड़ी रिलीज हो जाएंगे, तो एक बेहतरीन मिडिल ऑर्डर बल्लेबाज चाहिए जो सिमरन Hetmyer होने वाले हैं। और टोटल इन पांच खिलाड़ियों को हमने रखा है जिनके पीछे Kolkata knight riders के टीम के नए mentor Dwayne Bravo mega auction में जाएंगे अपनी टीम में लेने के लिए। लेकिन अगर आपको लगता है कि KKR को किसी और खिलाड़ी को खरीदना चाहिए तो उस खिलाड़ी का नाम कमेंट करके बताइए कि किस खिलाड़ी को KKR को खरीदना चाहिए और इन पांचों में से कौन सा खिलाड़ी सबसे बेहतर होगा KKR के लिए। मेरे हिसाब से कहीं ना कहीं Deepak Chahar सबसे बेहतर खिलाड़ी हो सकते हैं या फिर Dhruv Jurel. अपनी राय आप हमें कमेंट करके बताइए, वीडियो को लाइक करें और सब्सक्राइब करिए LuxeCrick चैनल को। साथ ही Telegram पे आ जाइए, Link is in the description या फिर Telegram पे सर्च करके भी आप आ सकते हैं, as you can see in video.